हेलो गाइस और वैलकम तो माई यूडूब चेनल टैग बंगेस या वीडियो आपके काफी ज़धे इंपोर्टेंट एंड यूजफुल होने वाली फाइनल इस वीडियो मा आपको बताने वाले हैं आप अपने Samsung Galaxy EF55 के फोन में किसी भी आपकी notification बंदिया चालू करना चाते हैं या lock screen notification आपको hide करना बंदिया चालू करना है फोन के setting में आओ फोन के setting में आने बाद कुछ हैसा interface आपके screen पे मिलेगा उपन notification नाम से option मिलता आप इस पर किलिक करिए notification के option पे जिसी किलिक करते हैं नीचे more नाम से option मिलता more के option पे किलिक करना है more के option पे जिसी आप किलिक करते हैं यहाँ पे आप all app चूच कर लिजेगा सारे application आपको दिखाई देने लगेंगे अब दोस्तों यहाँ पर आप जो है जिस आप की notification बंद करना चाते हैं बंद कर सकते हैं चालू करना चाते हैं चालू कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर दोस्तों इसके साथ आप जो है बैक आजाएए यहाँ से बैक आने के बाद आप लोग यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे नीचे आने के बाद देख पाएंगे एक option आपको notification lock screen नाम से मिलता है आप इस पर click करते हो किलिक करने के बाद यहाँ पर lock screen पर notification सो होना चाहिए या नहीं सो होना चाहिए यहाँ से आनाफ कर सकते हैं